Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम 5 जनवरी का करंट अपडेट देखेंगे, यानी कि आज की करंट अफेयर्स के बारे में बात करेंगे, जानेंगे ऐसी कौन सी न्यूज़ है जो कि हमारे आगामी परीक्षाओं के पर्पज से इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 5 जनवरी यानी आज का करंट अपडेट। जीआरएसई ने भारतीय नौसेना को सौंपा आठवां लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी शिप। तो कोलकाता स्थित Garden Reach Ship Builders and Engineers ने landing craft utility M K four श्रेणी के पोत I N L C U L fifty eight, नाम याद रखिएगा, I N L C U L fifty eight भारतीय नौसेना को सौंप दिया है। इस जल स्थलचर पोत को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अहम स्थान पर तैनात किया गया है, जो दक्षिण चीन सागर में जाने वाले विभिन्न मार्गों के करीब है। हाल ही में दक्षिण चीन सागर भी नाम आया था, तो दक्षिण चीन सागर क्यों फेमस हुआ था? क्योंकि यहाँ भारत और वियतनाम ने अपना नौसैनिक अभ्यास किया था। भारतीय नौसेना को सौंपा गया जीआरएसई द्वारा निर्मित L C U L fifty eight eight L C U श्रृंखला का अंतिम जहाज है। तो हाल ही में जीआरएसई ने भारतीय नौसेना को अब आठवां लैंडिंग, आठवां यानी अंतिम landing utility craft N in L C U fifty eight सौंपा है। क्लियर। परीक्षा में पूछ सकता है कि इसके जो अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं जीआरएसई के कौन है, तो rear admiral V K Saxena, rear admiral V K Saxena. और इसका जो मुख्यालय है वह कोलकाता, पश्चिम बंगाल के कोलकाता में है। क्लियर। तो चलिए देखते हैं next. Oscar nominee other round movie के साथ होगी इक्यानवे I F I की शुरुआत। तो इक्यानवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 16 जनवरी से आरंभ हो रहा है, जिसमें थॉमस विंटरवर की फिल्म अदर राउंड का प्रीमियर होगा। भारतीय प्रीमियर होगा अदर राउंड का, ध्यान रखिएगा, अदर राउंड नाम याद रखिएगा, परीक्षा में पूछ सकता है। कौन सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार विजेता मैड्स मिकेलसेन अभिनीत फिल्म आईएफआई में दिखाई जाने वाली फिल्मों की स्टार स्टडेड लाइन है। यह फिल्म ऑस्कर में डेनमार्क की आधिकारिक एंट्री होगी, मैड्स मिकेलसेन की फिल्म। इस फेस्टिवल में मेहरू निशा, मेहरू निशा के विश्व प्रीमियर को भी शामिल किया जाएगा। संदीप कुमार की फिल्म का प्रीमियर फेस्टिवल के मध्य में किया जाएगा। क्लियर। अब बात करते हैं इक्यानवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल के बारे में। तो इस फेस्टिवल का समापन 24 जनवरी को कियोशी कुरोसावा के ऐतिहासिक नाटक वाइफ ऑफ अ स्पाई के इंडिया प्रीमियर के साथ होगा। कियोशी कुरोसावा की फिल्म कौन सी है, सॉरी नाटक wife of the spy, wife of a spy के इंडियन प्रीमियर के साथ होगा। गोवा में यह आयोजन हो रहा है आई एफ आई इक्यानवे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव या फिल्म फेस्टिवल। तो 16 से 24 जनवरी के बीच इक्यानवे I F F I का आयोजन किया जा रहा है। ये परीक्षा में पूछ सकता है कि इक्यानवे I F I जो बोले फिल्म फेस्टिवल कहाँ आयोजित हो रहा है, तो गोवा में हो रहा है। कब हो रहा है? 16 से 24 जनवरी के बीच होगा। क्लियर। और समापन में कौन सी नाटक का प्रीमियर होगा? वाइफ ऑफ अ स्पाई का। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की ओर।
दिल्ली सरकार ने की तमिल एकेडमी की स्थापना। तो हाल ही में दिल्ली सरकार के कला, संस्कृत एवं भाषा विभाग ने दक्षिणी राज्य तमिलनाडु की भाषा और संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए तमिल एकेडमी की स्थापना की है। इसके पहले भी दिल्ली सरकार ने उर्दू, हिंदी, संस्कृत इस प्रकार की कई एकेडमियों की स्थापना की है। दिल्ली सरकार ने के पूर्व पार्षद दिल्ली तमिल संगम एन राजा के सदस्य को अकेडमी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। ठीक है, पूर्व पार्षद और दिल्ली तमिल संगम एन राजा के सदस्य को एकेडमी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। दिल्ली सरकार के कला, संस्कृत और भाषा विभाग ने फैसला किया है कि नई एकेडमी तमिल भाषा और संस्कृत में लोगों के अच्छे कामों को बढ़ावा देने और उन्हें पुरस्कृत करने के लिए विभिन्न पुरस्कारों की शुरुआत करेगी। तो तमिल एकेडमी की शुरुआत दिल्ली सरकार ने की है। एन राजा एकेडमी के उपाध्यक्ष होंगे। क्वेश्चन बन सकता है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, राज्यपाल अनिल बैजल हैं और साथ ही साथ दिल्ली के कला, संस्कृत एवं भाषा मंत्री मनीष सिसोदिया, साथ साथ वहाँ के शिक्षा मंत्री भी हैं मनीष सिसोदिया। क्लियर। चलिए बढ़ते अगली न्यूज़ की ओर। अमित शाह ने जारी किया राष्ट्रीय पुलिस के नाइन पत्रिका का पहला अंक। के नाइन राष्ट्रीय पुलिस के नाइन पत्रिका। गृह मंत्री अमित शाह ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय पुलिस के नाइन पत्रिका का उद्घाटन किया। पुलिस सेवा के नाइन एस अर्थात पुलिस श्वान विषय पर देश में पहला प्रकाशन है। यह एक अनूठी पहल है जो देश में पुलिस सेवा डॉग के नाइन पी एस के टीमों से संबंधित विषयों को और अधिक समृद्ध करेगी। तो राष्ट्रीय पुलिस के नाइन पत्रिका का पहला अंक हाल ही में अमित शाह के द्वारा जारी किया गया। क्लियर। चलिए देखते हैं next news. Bloomberg billionaires index, Bloomberg billionaires index 2021 में मुकेश अंबानी को मिला बारहवां स्थान। तो भारत के सबसे अमीर व्यक्ति रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक मुकेश अंबानी ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स 2021 के अनुसार बारहवें स्थान पर आ गए हैं। अंबानी की कुल संपत्ति 90 बिलियन अमेरिकी डॉलर से घटकर 76.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गई है। मुकेश अंबानी कुल संपत्ति में गिरावट R I R I L Reliance industry limited के शेयरों में गिरावट के कारण हुई है। तो ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स में मुकेश अंबानी को हाल ही में बारहवां स्थान मिला है। अगर हम बात करें टॉप थ्री पर्सनैलिटीज़ की तो जेफ बेजोस पहले <clears throat> पोजीशन पे हैं, एलोन आर मस्क दूसरे पोजीशन पे और बिल गेट्स थर्ड पोजीशन पे हैं ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स में टॉप थ्री पर्सन पर्सनैलिटीज़। चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। भारत बना Asia protected areas partnership A P A P का सह अध्यक्ष। भारत को नवंबर 2023 तक तीन वर्षों की अवधि के लिए आईयूसीएन समर्थित एशिया संरक्षित क्षेत्रीय भागीदारी एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप का संयुक्त अध्यक्ष चुना गया है। भारत दक्षिण कोरिया का स्थान लेगा, जिसने पिछले तीन वर्षों से नवंबर 2020 तक पद को संभाला था। सह अध्यक्ष के रूप में भारत अपने संरक्षित क्षेत्रों के प्रबंधन में अन्य एशियाई देशों की सहायता करने के लिए उत्तरदायी भी होगा। एपीएपी एपीएपी मतलब एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप की अध्यक्षता IUCN international union for conservation of nature Asia द्वारा की जाती है और इसकी अध्यक्षता एपीएपी राष्ट्र सदस्य द्वारा बारी बारी से की जाती है। ठीक ना, रोटेशनल बेसिस पर इसकी अध्यक्षता की जाती है। तो International Union for Conservation of Nature का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ग्रंथि में है। इसके सीईओ हैं ग्रेटेल एगुइलर, जूलियन हक्सले इसके फाउंडर हैं और 5 अक्टूबर 1948 को इसकी स्थापना की गई है International Union for Conservation of Nature. Clear. चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। रिजर्व बैंक ने लॉन्च किया आरबीआई डिजिटल पेमेंट इंडेक्स। हाल ही में आरबीआई ने डिजिटल पेमेंट इंडेक्स लॉन्च किया है। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने देश भर में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक भुगतान का डिजिटलीकरण के विस्तार का पता लगाने के लिए एक समग्र डिजिटल भुगतान सूचकांक डिजिटल पेमेंट इंडेक्स को लॉन्च किया है। इस आरबीआई डिजिटल पेमेंट इंडेक्स में पांच व्यापक पैरामीटर हैं जिसके आधार पर इसका विस्तार का पता लगाया जाएगा और जिनका उपयोग डिजिटल भुगतानों की व्यापकता और पैठ के मापन के लिए किया जाएगा। अब ये पैरामीटर कौन-कौन से हैं? तो ये पैरामीटर हैं पेमेंट इनेबलर्स, जिसका कि 25% पैरामीटर में लिया गया है। Payment infrastructure demand side factor, इसका 10% लिया गया है। Payment infrastructure supply side factors, इसका 15%, पेमेंट परफॉर्मेंस का 45% और कंज्यूमर सेंट्रिसिटी का कितना 5%। तो इस प्रकार से ये वेटेज निर्धारित किए गए हैं डिजिटल भुगतान जो भी बोले तो <clears throat> इंडेक्स के लिए, ठीक ना। इसके जो वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं और इसका मुख्यालय कोलकाता में है। स्थापना इसकी 1 अप्रैल 1935 को की गई है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। गोवा के लियोन मेंडोका बने भारत के सतसठवें सिक्सटी सेवन्थ ग्रैंड मास्टर। गोवा के 14 वर्षीय लियोन मेंडोका इटली में आयोजित एक टूर्नामेंट में तीसरा और आखिरी नॉर्म जीतकर भारत के सतसठवें सिक्सटी सेवन शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। मेंडोंका जिन्होंने चार चौदह साल नौ महीने और सत्रह दिन की उम्र में यह उपलब्धि हासिल की है, तटीय राज्य से दूसरी ग्रैंड मास्टर भी हैं। इनसे पहले चेन्नई के खिलाड़ी जी आकाश जुलाई में देश के सात छठवें ग्रैंड मास्टर बने थे। साथ ही दुनिया के वह उनतीसवें सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं लियोन मेंडोका। तो अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ का मुख्यालय लॉजेन स्विट्जरलैंड में है। इसके अध्यक्ष हैं अर्कडी ड्वारकोविच और इसकी स्थापना की गई 20 जुलाई 1924 को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज शतरंज महासंघ की। तो लियोन मेंडोका हाल ही में भारत के सतसठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। पूर्व केंद्रीय मंत्री बूटा सिंह का हाल ही में निधन हो गया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और राजस्थान कांग्रेस के वरिष्ठ नेता बूटा सिंह का हाल ही में निधन हुआ। अनुभवी राजनीतिक बूटा सिंह ने 1986 से नवासी के बीच राजीव गांधी सरकार में गृह मंत्री के रूप में कार्य किए थे। इसके अलावा बूटा सिंह ने कृषि और ग्रामीण विकास मंत्री के रूप में भी काम किया। वे जालोर सिरोही लोकसभा क्षेत्र से 4 बार सांसद रहे हैं और 2007 से 2010 तक राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष रूप में भी काम किया था। तो कुल मिलाकर बूटा सिंह का हाल ही में निधन हुआ है। उनसे क्वेश्चन बन सकता है कि उन्होंने किस किस पद पर रहा, तो गृह मंत्री के पद पर रहे, कृषि एवं ग्रामीण विकास मंत्री रहे, अनुसूचित राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष भी रहे हैं। क्लियर। चलिए देखते हैं आज की अंतिम न्यूज़।
जाने माने पर्वतारोही कर्नल नरेंद्र बुल कुमार का निधन। भारत के सियाचिन ग्लेशियर को सुरक्षित रखने में अहम भूमिका निभाने वाले जाने माने पर्वतारोही कर्नल नरेंद्र बुल कुमार का निधन हो गया है। उनका उन्नीस सौ चौरासी के ऑपरेशन मेघदूत की सफलता के अहम में अहम योगदान भी रहा है। वह नंदा देवी पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय थे। साथ ही साथ 1965 में माउंट एवरेस्ट, माउंट ब्लैंक और माउंट कांगचेंगा पर चढ़ाई भी की है। उन्होंने अपने साहसी कार्यों के लिए बुल नाम से उपाधि हासिल की थी। तो नरेंद्र कुमार, कर्नल नरेंद्र कुमार का हाल ही में निधन हो गया, जिनकी उपाधि क्या बुल के नाम से भी उनको बोला, बोला जाता था। उनका हाल ही में निधन हुआ है। भारत के पहले नंदा देवी पर चढ़ाई करने वाले भारतीय भी बने थे। तो ये थी हमारी आज की यानी पाँच दिसंबर, पाँच जनवरी 2021 की करंट अपडेट। अगली डेट की करंट अपडेट लेकर हम फिर आएंगे। तब तक चैनल साथ बने रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आपको अगली अपडेट पहले मिल सके। Okay, thank you.